नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel पे। आज मैं फिर से आप सभी के लिए एक बहुत ही महत्वपूर्ण M C Q video लेके आया हूं। जो चैप्टर होने वाला है वो चैप्टर नाइन है, M C Q है, क्लास ट्वेल्व हिस्ट्री का चैप्टर है जिसका नाम है राजा और विभिन्न इतिवृत्त। इसके जो वीडियोस हैं वो ऑलरेडी बन चुके हैं पूरे डिटेल्स के साथ। यदि आपने उन वीडियोस को नहीं देखा तो इस वीडियो को जरूर देखें, जिससे आपके बहुत सारे डाउट्स क्लियर होने वाले हैं। आइए सबसे पहले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। जो एम सी क्यू का पहला प्रश्न है वो कहता है पहला मुगल शासक कौन था? तो पहला मुगल शासक जो था उसका नाम था बाबर। याद रखिएगा, जो पहला मुगल शासक था उसका नाम क्या था? उसका नाम बाबर था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पहला मुगल शासक मातृपक्ष से किससे संबंधित है? चंगेज खान। देखिए इनके मातृपक्ष जो थे वो चंगेज खान की तरफ से और पितृपक्ष मतलब बाप जो था इनका वो तैमूर के साइड से था। तो इस तरह से आप कह सकते हैं कि मातृपक्ष जो था वो चंगेज खान की तरफ से था और दोनों अपने जमाने के ना बहुत ही बेहतरीन लड़ाकू हुआ करते थे। बुक में आपके सम्राट और राजा दिया हुआ है, लेकिन आप इन्हें सम्राट और राजा नहीं कह सकते, आप इन्हें डाकू या कबीलों का मालिक या डकैत के नाम से जान सकते हैं, क्योंकि ये एक तरह के डाकू थे, लुटेरे थे उस समय के। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। बाबर डैश भाषा बोलता था, तुर्की भाषा बोलता था। जो बाबर था जिसने मुगल साम्राज्य का स्थापना किया था, उसकी जो लैंग्वेज थी वो जो बोलता था वो तुर्की भाषा हुआ करता था। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जंगल बुक स्टोरी किसकी है? रडयार्ड किपलिंग की। याद रखिएगा, अक्सर एक नंबर के क्वेश्चन में एम सी क्यू में पूछा जाता है कि जंगल बुक स्टोरी किसकी है, तो आप बताएंगे रडयार्ड किपलिंग की लिखी हुई यह कहानी है। अगला क्वेश्चन है हमारा, अफगान नेता शेर शाह सूरी, यहाँ पे सूरी होगा, सूर नहीं होगा। शेर शाह सूरी ने किस मुगल शासक को पराजित किया था? तो हुमायूं को। हुमायूं जो था उसको शेर शाह सूरी के द्वारा दो बार पराजित किया गया था। अगला प्रश्न हमारा कहता है डैश हिंदू कुश पर्वत तक अपने साम्राज्य की सीमाओं को विस्तार में सफल हुआ था। अकबर। अकबर जो था वो अपने सीमा के साम्राज्य को फैलाने में हिंदू कुश के पर्वत तक सफलता हासिल कर लिया था। मतलब आप कह सकते हैं कि जो अकबर का साम्राज्य था, जहां तक उसकी शासन सत्ता थी, वो हिंदू कुश पर्वत तक पहुंच गया था। किसका? अकबर का। अगला प्रश्न हमारा कहता है औरंगजेब की मृत्यु कब हुई? औरंगजेब की मृत्यु सत्रह सौ सात ईस्वी में हुई, सत्रहवीं शताब्दी भी आप कह सकते हैं। सत्रह सौ सात, एक हज़ार सात सौ सात में औरंगजेब की मृत्यु हो गई थी।
अगला प्रश्न हमारा कहता है मुगल दरबारी इतिहास डैश डैश भाषा में लिखे गए हैं। तो आपको पता है कि जितने भी मुगल दरबारी इतिहास या मुगल दरबार के इतिहास के बारे में लिखा गया है वो फारसी भाषा में लिखा गया है, क्योंकि फारसी भाषा ही इनके दरबार का राजकीय भाषा हुआ करता था। और अकबर के समय में आते आते तो फारसी को इन्होंने बहुत ज्यादा महत्व दे दिया था। ऐसा माना जाता है कि जिस व्यक्ति को फारसी भाषा की अच्छी नॉलेज हुआ करती थी उसे अकबर अपने दरबार में महत्वपूर्ण स्थान भी दिया करता था। अगला प्रश्न हमारा कहता है फारसी और हिंदवी के संपर्क से नई भाषा डैश बनी, उर्दू बनी। फारसी भाषा और हिंदवी भाषा मतलब हिंदी भाषा के संपर्क में आने से जो एक नई भाषा का निर्माण हुआ उसे क्या कहा गया? उसे उर्दू के नाम से जानते हैं, वो उर्दू भाषा बन के निकला। आगे के क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन हमारा कहता है, प्रश्न कहता है बाबर ने अपनी कविताएं और स्मरण किस भाषा में लिखवाए थे? तो तुर्की भाषा में, क्योंकि भाई जो बाबर था उसे न फारसी आती थी न हिंदी आती थी और उर्दू का तो पैदाइश ही नहीं हुआ था। तो आप समझ सकते हैं कि जो भाषा इसके आती थी वो था तुर्की। तो उसने अपने तुर्की भाषा में ही कविताएं लिखवाया, स्मरण करवाया, मतलब जो भी सब चीजों को लिखवाया गया वो किस भाषा में लिखवाया गया? तुर्की भाषा में, क्योंकि बाबर को सिर्फ और सिर्फ तुर्की भाषा का ही ज्ञान था। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। राजवंश के शासन ने स्वयं को डैश कहा। राजवंश का जो शासन हुआ उसने स्वयं को तैमूर कहा। क्या कहा? तैमूर। यही वो तैमूर बाप के साइड से तैमूर था और माता के साइड से चंगेज खान था। किसका? बाबर का, मतलब मुगल का। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। महाभारत का फारसी अनुवाद क्या है? रज्मनामा। रज्मनामा। क्या हुआ कि इन लोगों को, मुगलों को अब संस्कृत तो आती नहीं थी और इनको जिज्ञासा हुआ कि ये हमारे भारतीय संस्कृति में जो मतलब पवित्र ग्रंथ है, चाहे वो महाभारत है, रामायण है, तो इसको कन्वर्ट किया जाए फारसी में ताकि ये इसे पढ़ सके। तो जो हमारे महाभारत का इन्होंने अनुवाद करवाया उसका नाम रखा रज्मनामा, और इसे और भी एक नाम दिया गया युद्धों का किताब, युद्धों की कहानियां, ऐसा इसे नाम दिया गया था महाभारत को। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। मुगल नाम की उत्पत्ति डैश शब्द से हुई है, मंगोल से, क्योंकि मंगोल जो था वो देखिए ये जो चंगेज खान था और तैमूर था, इन दोनों का जो पहले का विरासत था वो कहीं ना कहीं मंगोलों से संबंध रखता था। लेकिन आपको बता दूं कि ये मुसलमान जो थे या फिर मुगल जो थे, इनको ना खुद को मंगोल कहलवाना अच्छा नहीं लगता था, ये खुद को तैमूर के वंशज कहना ज्यादा पसंद करते थे, इसीलिए इन्हें मंगोल, हालांकि कहा तो अभी भी इन्हें मुगल ही जाता है, लेकिन ये ज्यादा पसंद क्या करते थे ये सुनने में कि ये तैमूर के वंशज हैं।
अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पांडुलिपि को तैयार करने में निम्नलिखित में से किनकी भूमिका होती थी? तो सबसे पहले तो इस क्वेश्चन में पांडुलिपि खुद ही एक क्वेश्चन है कि पांडुलिपि क्या है। तो मैं आपको बता दूं, पांडुलिपि वैसा लिखावट है जिसे हाथ से लिखा जाता था। हाथ से लिखी हुई जितनी भी चीजें हैं इतिहास में उसे हम पांडुलिपि कहते हैं। और पांडुलिपि को तैयार करने में कागज बनाने वाला, सुलेखक और चित्रकार और जिल्दसाज, इन सभी की आवश्यकता होती थी। तब जाके एक पुस्तक पर पांडुलिपि के माध्यम से लिख के लंबे समय के इतिहास को वर्णित किया जाता था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। डैश अकबर की पसंदीदा लेखक शैली थी नस्तलिक। नस्तलिक जो थी वो क्या थी? अकबर की पसंदीदा लेखक शैली थी। इसमें लिखा हुआ लेखने की क्रिया जो थी वो अकबर को बहुत ज्यादा पसंद था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से चित्रकला को जादुई कला के रूप में किसने वर्णित किया है? अबुल फजल ने। अबुल फजल जो आईने अकबरी का भी लेखक था और अकबर का मित्र भी था, इतिहासकार भी था, इसने बहुत ही ज्यादा प्रशंसा किया है चित्रकला को। कहा है कि यह तो एक जादुई कला है। बहुत ज्यादा प्रभावित हुआ था वो चित्रकला से। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अकबरनामा के लेखक अबुल फजल का पालन पोषण मुगल राजधानी डैश में हुआ था, आगरा में हुआ था। अकबरनामा के लेखक अबुल फजल का लालन पालन कहाँ हुआ था? आगरा में हुआ था, क्योंकि उस समय मुगल का राजधानी आगरा ही हुआ करता था और समय समय पर ये अपनी राजधानी बदल लिया करते थे। एक बार आगरा था, एक बार फतेहपुर सिकरी था, कुछ समय के लिए कुछ जगहों पे कश्मीर का भी नाम आता है, उसके बाद दिल्ली का भी नाम आता है। दिल्ली तो आपको बहुत लेट बना था तो आपको पता ही होगा। आगे के क्वेश्चन में बढ़ते हैं। अकबरनामा को कितने जिल्द में विभाजित किया गया था? तीन जिल्दों में, मतलब तीन अलग अलग पार्टों में अकबरनामा को विभाजित किया गया था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अब्दुल फजल की हत्या के लिए किसने षड्यंत्र किया था? तो देखिए, राजकुमार सलीम और वीर सिंह बुंदेला, इन दोनों ने मिलके, बेचारे अकबर के मित्र था अबुल फजल और आईने अकबरी भी लिखा था और उनके सलाहकार भी थे। तो राजकुमार सलीम कहा जाता है अकबर का संतान था और वीर सिंह बुंदेला, इन दोनों ने मिलके इसे मारने का षड्यंत्र रचा था। अगला प्रश्न हमारा कहता है, अब्दुल हमीद लाहौरी किसका शिष्य था? अबुल फजल का ही शिष्य था। कौन? हमीद लाहौरी। और अकबरनामा के लिखने में इसकी भी हिस्सेदारी है। हाँ, आईने अकबरी की अगर बात की जाए तो वो सिर्फ और सिर्फ अबुल फजल के द्वारा लिखी गई है, लेकिन अकबरनामा में कुछ हिस्सेदारी बेचारे अब्दुल हमीद लाहौरी का भी है। लेकिन अब्दुल हमीद लाहौरी जो था वो कहीं ना कहीं अबुल फजल का शिष्य ही था, चेला था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना कब हुई थी? सत्रह सौ चौरासी। Very very important.
दो साल तीन साल से लगातार ये प्रश्न पूछा जा रहा है, बड़े ही ध्यान से समझिएगा। एशियाटिक सोसाइटी ऑफ बंगाल की स्थापना कब हुई थी? तो आपको बताना है सत्रह सौ चौरासी ईस्वी में हुई थी, सत्रह सौ चौरासी में हुई थी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। अकबर ने तीर्थ यात्रा कर कब समाप्त किया? पंद्रह सौ तिरसठ ईस्वी में। अकबर ने तीर्थ यात्रा पर लगने वाले कर को जजिया भी कहते हैं, इसे मैंने पहले के चैप्टर में आपको बताया है जजिया कर के बारे में विस्तार से। तो इस तीर्थ यात्रा पर लगने वाला जो कर था, जो टैक्स था, जो वसूली हुआ करता था पैसे का हिंदू यात्री से या फिर हिंदू संस्कृति के मानने वाले लोगों से, उसे पंद्रह सौ तिरसठ में अकबर ने समाप्त कर दिया था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। औरंगजेब के शासन में किसको उच्च पद प्राप्त हुआ? तो औरंगजेब का जो शासन काल था उसमें राजपूतों को उच्च पद प्राप्त हुआ था, ऊंचे स्थान दिए गए थे, कई तरह के चीजों से नवाजा भी गया था राजपूतों को। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। सफवियों और मुगलों के बीच झगड़े का डैश कारण था? तो कंधार। अब कंधार जो राज्य हुआ करता था उस समय, ये भी एक झगड़े का कारण था। किसके बीच? सफवियों और मुगलों के बीच। याद रखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय उपमहाद्वीप में आने के इच्छुक सभी विजेताओं को डैश पर पार करना होता था। हिंदू कुश, ये बहुत बड़ा पर्वत, बहुत लंबा चौड़ा पर्वत, बहुत विशालकाय पर्वत। अगर भारतीय उपमहाद्वीप में आने की इच्छा होती तो आपको हिंदू कुश जो पर्वत था उसे पार करके ही हमारे महाद्वीपों में आने के काम होता आपका। अगला प्रश्न हमारा कहता है, यूरोप को भारत के बारे में जानकारी डैश के विवरण से हुई है। तो यूरोप में, यूरोप का भारत के बारे में जितनी भी विवरण है, जितनी भी जानकारी के स्रोत हैं, वो जेसुइट धर्म प्रचारक, मतलब जेसुइट ईसाइयों, ईसाई फादर चर्च के रहने वाले को हम जेसुइट कहते हैं। उनके जो धर्म के प्रचारक थे वो दिन भर तो बौखते ही रहते हैं, कभी इस देश में कभी उस देश में। तो ये जा जाके बताए कि भारत एक बहुत बड़ा समृद्ध देश है, बहुत वहां पे प्राकृतिक संसाधन है। दूसरा, यात्रियों से ये बार बार यात्री किसी न किसी बंदरगाह के माध्यम से हमारे यहाँ पहुंच जाते थे, कभी ईरान के, कभी इराक के, कभी पुर्तगाल के, कभी यूरोप के, कभी इंग्लैंड के, और आ आके फिर वापस जाके सबको बताते थे कि भारत एक बहुत ही बड़ा देश, समृद्ध देश है। व्यापारी और राजनयिकों से, जो व्यापार करने के मामले से आते थे वो भी जाके बताते थे। तो आप उपरोक्त सभी इसको कह सकते हैं। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। पहला जेसुइट शिष्टमंडल फतेहपुर सिकरी के मुगल दरबार में कब पहुंचा? पंद्रह सौ अस्सी में। एक और क्वेश्चन यहाँ पे बनता है, किसके शासनकाल में? तो पंद्रह सौ अस्सी में किसका शासनकाल था? अकबर का शासनकाल था। देखिए, अकबर एक मुसलमान शासक होने के बाद भी ना उसे जेसुइट मतलब कि ईसाइयों के धर्म में बड़ा इंटरेस्ट था। उसने अपना एक जत्था ही भेज दिया था गोवा कि जा भाई वहां से ईसाइयों को बुला के ला, वो हमें ज्ञान देंगे। लेकिन उस समय इसका राजधानी कहाँ हुआ करता था? फतेहपुर सिकरी हुआ करता था। तो वहां पे पहला शिष्टमंडल कब पहुंचा? पंद्रह सौ अस्सी में। वो दो वर्षों तक इनके साथ रहे, याद रखिएगा दो वर्षों तक अकबर के साथ रहा। जहां जाता था अकबर उसके पीछे पीछे जाता था, लिखता रहता था, अकबर को समझाता था, और जब समय मिलता था तो अकबर के यहाँ के जो छोटे छोटे बच्चे थे उसको पढ़ाया भी करता था। अब मैं बता दूं कि यहाँ पे फतेहपुर सिकरी की बात आई है तो फतेहपुर सिकरी में जो अकबर ने राजधानी बनाई थी वो क्यों बनाई थी? पिछले चैप्टर में मैंने आपको बताया था कि अकबर को मोइनुद्दीन चिश्ती जो ख्वाजा साहब का दरगाह अजमेर में है उससे बड़ा लगाव था। कितनी बार गया था वो? चौदह बार गया था। तो फतेहपुर जो सिकरी है ना उस पर सीधा रास्ता था ख्वाजा साहब दरगाह जाने का, इसलिए उसने राजधानी वहां बना लिया। आगे के प्रश्न में देखते हैं, जेसुइट डैश धर्म से संबंधित थे। तो देखिए जेसुइट तो ईसाई थे, लेकिन यहाँ पे हिंदू, जैन और बौद्ध है, इसका मतलब किसी भी इसमें से कोई सा भी ऐसा धर्म नहीं है जिससे वो संबंध रखते थे। लेकिन आपकी जानकारी के लिए आपको पता होना चाहिए कि जेसुइट जो थे वो ईसाई धर्म से संबंध रखते थे, फादर मदर सिस्टर वाला धर्म से संबंध रखते थे। अगला प्रश्न हमारा कहता है सोलह सौ बाईस में डैश सेना ने कंधार पर हमला किया। फारसी सेना ने कंधार पर हमला कर दिया था। कब? सोलह सौ बाईस ईस्वी में फारस का जो सेना था वो कंधार पर हमला कर दिया। अगला प्रश्न हमारा कहता है जहांगीर का अर्थ क्या है? विश्व पर कब्जा करने वाला राजा। जहांगीर, जहां को अपने अंदर समेटने वाला। नाम का अगर आप संधि विच्छेद कीजिएगा ना तो जहांगीर का मतलब होता है विश्व पर कब्जा करने वाला राजा। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, रज्मनामा का अर्थ क्या है? युद्धों की पुस्तक। मैंने जब ये बताया था उस समय मैंने बताया था कि महाभारत को जब दूसरे भाषा में कन्वर्ट किया गया तो उसे क्या नाम दिया गया? रज्मनामा। और उसको क्या और दूसरा नाम दिया गया? युद्धों की पुस्तक। क्योंकि महाभारत में ज्यादातर तो कौरव और पांडवों के लड़ाई झगड़े और युद्ध के बारे में ही बताया गया था, इसीलिए इसे युद्ध के पुस्तक का नाम भी दिया गया है। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं, डैश की मृत्यु के बाद मुगल वंश की शक्ति घट गई। औरंगजेब जब मर गया ना, उसके बाद मुगल राजाओं की शक्ति जो है वो धीरे धीरे घट गई थी। अगला प्रश्न हम देखते हैं, बादशाह नामा का लेखक कौन है? अब्दुल हमीद लाहौरी, अबुल फजल के शिष्य अब्दुल हमीद लाहौरी बादशाह नामा का लेखक भी है। अगला प्रश्न हमारा है, अकबर ने आगरा के किले का निर्माण कब करवाया? पंद्रह सौ साठ के दशक में लाल बलुआ माटी से या फिर लाल बलु बालू से आप कह सकते हैं, अकबर ने पंद्रह सौ साठ के दशक में आगरा के किले का निर्माण करवाया लाल बलुई मिट्टी से, याद रखिएगा।
अगला प्रश्न हमारा कहता है अकबर ने जजिया कर कब समाप्त किया? पंद्रह सौ चौसठ ईस्वी में अकबर ने तीर्थयात्री के कर के अलावा जजिया कर को भी समाप्त कर दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है अकबर ने फतेहपुर सिकरी में नई राजधानी बनाने का निर्णय कब लिया? पंद्रह सौ सत्तर के दशक में अकबर ने आगरा से अपनी राजधानी को हटाकर फतेहपुर सिकरी स्थानांतरित कर दिया। हालांकि मुगल साम्राज्य में कई बार ऐसा देखा गया है कि इनकी राजधानियां जो थी वो बराबर अक्सर बदलती रहती थी। अगला प्रश्न हमारा कहता है बादशाह अपनी निजी सभा और गोपनीय मुद्दों पर चर्चा कहां करता था? दीवाने खास में। ये उर्दू के शब्द हैं, फारसी के शब्द हैं, पता नहीं किसके शब्द हैं, लेकिन हिंदी के शब्द नहीं है। ये दीवाने आम और दीवाने खास दोनों चीज को बता देता हूं। दीवाने खास में खास बातचीत होती थी, गुप्त बातचीत होती थी। राजा का एक ऐसा दरबार हुआ करता था जहां पे गोपनीय बातें हुआ करती थी। वहीं पे दीवाने आम की बात कर ले तो यहाँ पे बिल्कुल खुल के चर्चा होती थी। ऑफिसर आते थे, बताते थे अपने राज्यों का हाल, जो टैक्स लाते थे वो देते थे दीवाने आम में। लेकिन दीवाने खास जो है वो उसमें सिर्फ और सिर्फ खास चीज की बातें चीतें होती थी, बहुत गुप्त बातें होती थी। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। हुमायूं नामा किसने लिखी? गुलबदन बेगम ने लिखा था। ये एक इस्लामिक नाम है गुलबदन बेगम। इसने क्या लिखा था? हुमायूं नामा जैसी पुस्तकों का निर्माण किया था। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। डैश शब्द का प्रयोग मुगलों की घरेलू दुनिया की ओर संकेत करता है। हरम। हरम शब्द जो है, हरम, हराम मत समझ लीजिएगा या फिर हरामी मत समझ लीजिएगा, हरम शब्द है। हरम शब्द का प्रयोग मुगलों की घरेलू दुनिया की ओर संकेत करता है, मतलब इनके आपसी परिवार के संबंधों के बारे में बताता है हरम। अगला प्रश्न हमारा कहता है गुलबदन बेगम किसकी पुत्री थी? बाबर की पुत्री थी। कौन? गुलबदन बेगम बाबर की पुत्री थी, जिसने हुमायूं नामा भी लिखा था। अगला प्रश्न हमारा कहता है टोडरमल किसका वित्त मंत्री था? अकबर का। टोडरमल की बहुत सारी कहानियां हैं, आपने सुना होगा, बीरबल की कहानियां हैं, टोडरमल की कहानियां हैं। तो टोडरमल था कौन? तो ये अकबर का वित्त मंत्री था। हिंदू होने के बाद भी मुगलिया सल्तनत का वित्त मंत्री हुआ करता था टोडरमल। अगले प्रश्न की तरफ बढ़ते हैं। जहांगीर के शासन में किसको उच्च प्राप्त उच्च पद प्राप्त हुए? तो जो ईरानी लोग थे ना, ईरानी लोग थे ना, जो ईरान से आए थे, जहांगीर के शासन में इनको ऊंचा पद प्राप्त हुआ था, ये उच्च रूप से देखे जाते थे। इस तरह से आपके इस चैप्टर में आने वाले जितने भी इंपॉर्टेंट एमसीक्यू थे वो सभी समाप्त हो चुके हैं और आशा करता हूं कि आपको सारे एमसीक्यू समझ में आ गए होंगे। यहाँ पे मैं आपको बताना चाहूंगा, यदि आपको किसी भी एमसीक्यू में परेशानी है तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। साथ ही साथ यदि यह वीडियो पसंद आती है तो आप इसे लाइक करें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपके साथ फिर रूबरू होंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आया दीजिए, धन्यवाद।